कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और मज़े में होंगे। और नया वीक स्टार्ट हो चुका है और नए वीक की स्टार्टिंग में बिटकॉइन के क्या लेवल हैं, मतलब ये वीक बहुत इंपॉर्टेंट वीक है। और जब भी नया वीक स्टार्ट होता है ना तो कुछ ना कुछ मार्केट के अंदर पॉसिबिलिटीज़ रहती हैं कि इस वीक ये लेवल हिट हो सकते हैं, इस लेवल ये हो सक इस वीक या ये हो सकता है, इस वीक ये हो सकता है। तो सत्ताईस हज़ार आठ सौ नौ सौ का ही रेंज चल रही है। ना तो हम जा रहे हैं अट्ठाईस हज़ार के लेवल पे, ना ही हम आ रहे हैं सत्ताईस हज़ार तीन सौ चार सौ के लेवल पे। और अगर आप यहाँ पे वन आवर का टाइम फ्रेम देखेंगे तो वही साइडवेज के अंदर जो गेम हुआ उसके बाद मार्केट यहाँ से आप देखोगे ये गेम हुआ पहला, उसके बाद सेकंड सेकंड हो रहा था, उसके बाद ये हुआ, फिर तो Pump और डंप तो हम पहले भी देख चुके हैं। ये जो लिक्विडेशंस वाली ये जो पार्ट था ना, ये ये सिर्फ लिक्विडेशन वाला गेम था। और अभी जो सिचुएशन है वो साइडवेज के अंदर है, मतलब एक ही रेंज में चल रहा है बिटकॉइन। और डेफिनेटली यहाँ से लेवल ऊपर की तरफ जा सकते हैं अगर सब चीज़ें ट्रैक पे रहती हैं। ट्वेंटी नाइन थाउजेंड से लेके थर्टी थाउजेंड का टारगेट आप लेके चल सकते हो। क्यों? क्योंकि इस वीक सीपीआई डेटा भी आने वाला है। सिर्फ दो दिन रह चुके हैं, बारह तारीख को सीपीआई नंबर्स भी रिलीज़ हो जाएंगे। तो अब सीपीआई नंबर बारह को आने वाले हैं, आज नौ है, तो आज और कल गेम हो सकता है क्योंकि सीपीआई से एक दो दिन पहले गेम होता है, ठीक है। तो यही देखना है कि सीपीआई से पहले इस बार क्या ट्वेंटी नाइन थर्टी के लेवल होते हैं हिट या नहीं होते हैं। सबसे पहली अपडेट है ट्रॉन फाउंडर जस्टिन सन की तरफ से। Tron founder Justin Sun move 132 million dollar worth of Ethereum. पिछले कुछ टाइम से चाहे विटालिक हो चाहे जस्टिन सन और इथीरियम को लेके मूवमेंट बहुत ज़बरदस्त किए हैं। और एक डेटा यहाँ पे बता रहा है कि Sun series of Ethereum transaction to the tune of 132 million dollar, 132 million dollar के अब तक इथीरियम मूव कर चुके हैं जस्टिन सन। नेक्स्ट अपडेट है यहाँ पे एक्सआरपी रिपल को लेके 60 मिलियन एक्सआरपी 30 मिलियन डॉलर के, ठीक है, फिर से ट्रांसफ़र हुए हैं रिपल टू अननोन वॉलेट। तो एक्सआरपी वेल्स अभी भी गेम कर रही हैं, चाहे वेल्स हों चाहे रिपल की तरफ से ही क्यों ना मूवमेंट किया गया हो, है ना। तो 60 मिलियन एक्सआरपी बहुत बड़ा नंबर होता है, 30 मिलियन डॉलर के ये गए हैं अननोन वॉलेट के अंदर। नेक्स्ट हम बात करेंगे Elon Musk Twitter के भी मालिक हैं, स्पेस एक्स के भी मालिक हैं, टेस्ला के भी हैं और साथ के साथ स्टारलिंक के भी हैं। अब स्टारलिंक का नाम ना एक क्रिप्टो से मिलता है, ठीक है। और हुआ क्या है कि Starlink now approve in Zambia, तो अप्रूवल मिला है स्टारलिंक को, जो Elon Musk की कंपनी है। Starlink high speed internet is now available in Zambia. तो जैम्बिया में स्टारलिंक को अप्रूवल मिला है और इसका इम्पैक्ट स्टारलिंक क्रिप्टो पे भी हमको देखने को मिल रहा है। तो बिल्कुल ये हमने पहले भी डिस्कस किया था कि स्टारलिंक एक क्रिप्टो है मार्केट के अंदर, आप इसको मेटावर्स क्रिप्टो से भी जोड़ सकते हो, ठीक है। बहुत छोटा सा कॉइन है, मतलब प्राइस में ज़ीरो बहुत ज़्यादा है, लेकिन आज इसका प्राइस पंद्रह परसेंट ऊपर चल रहा है और एक रीज़न Elon Musk का स्टारलिंक भी हो सकता है, ज़रूर हो सकता है, क्योंकि स्टारलिंक मेंशन किया है तो भैया अगर किसी क्रिप्टो का नाम मेंशन हो और उसके कनेक्शन जुड़ जाएं तो वो Pump हो जाता है। तो zero point five time zero twelve fifty seven के लेवल है और पंद्रह परसेंट प्राइस बढ़ गया स्टारलिंक का। पंद्रह परसेंट सिर्फ और सिर्फ Elon Musk का यहाँ पे ट्वीट, उसकी वजह से ग्रीन में देखने को मिल रहा है स्टारलिंक। नेक्स्ट अपडेट बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है और जैसी सिचुएशन चल रही है, देखो वर्ल्ड वाइड कुछ भी होता है, कुछ बैड होता है, उसका फाइनेंशियल मार्केट पे इम्पैक्ट पड़ता ही पड़ता है। और वॉर सिचुएशन, जो वॉर की सिचुएशंस होती हैं, ये हम रशिया यूक्रेन वॉर स्टार्ट हुआ था तब भी देख चुके हैं, ठीक है। अभी तक बिटकॉइन पे कोई इम्पैक्ट नहीं है। How is the bitcoin reacting to Israel Palestine conflict. लेकिन एक चीज़ आप क्लियरली समझ लो, ठीक है, ये जो वॉर सिचुएशंस हैं अगर ये बढ़ती हैं, है ना, ये तो बढ़ना भी ठीक नहीं है क्योंकि पूरी वर्ल्ड के लिए अच्छा नहीं है, और साथ के साथ मार्केट्स भी इनसे अलग नहीं है। मार्केट्स पे पूरा इम्पैक्ट देखने को मिलेगा अगर ये सिचुएशन और ज़्यादा बढ़ती हैं तो। ऑलरेडी बढ़ चुकी हैं, ठीक है। तो वॉर सिचुएशंस कभी भी अच्छी नहीं होती हैं, वो क्रिप्टो हो चाहे स्टॉक मार्केट्स हो चाहे कोई भी मार्केट हो, उनका इम्पैक्ट, उनके प्राइस, उनके सब कुछ मूवमेंट को चेंज कर देती हैं, ठीक है। तो इस चीज़ इसका ध्यान ज़रूर रखिएगा, ठीक है। ऐसी सिचुएशन नहीं होनी चाहिए, ये मार्केट के लिए और वर्ल्ड के लिए बिल्कुल अच्छा नहीं है। लास्ट एंड फाइनल बात करेंगे baby dogecoin के बारे में। Baby Doge is excited to announce a new listing and sponsored farm of Froggy BSC. तो फ्रॉगी की लिस्टिंग यहाँ पे अनाउंस की है, ठीक है, और एक ए एम एस सेशन भी होगा इनका ग्यारह अक्टूबर को, फ्रॉगी और baby dogecoin का। तो ये है बेबी डॉज स्वैप की नई लिस्टिंग। तो आज की इस वीडियो को करते हैं यहीं पे एंड। बाकी जो अपडेट होंगे वो नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। अगर आप किसी भी क्रिप्टो में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो हमेशा अपनी रिसर्च करें, वो बहुत ज़रूरी होती है, क्योंकि यहाँ पे आपको प्रॉफिट भी हो सकता है, लॉस भी हो सकता है, तो हमेशा अपनी रिसर्च ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।